हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल Bteup Study Point में स्वागत है। दोस्त, Biology से जो आपका क्लासेस चल रहा था, रुधिर एवं रुधिर परिसंचरण तंत्र, blood and blood circulatory system, दोस्त पिछले एक क्लासेस हमने थ्योरी के बहुत ही अच्छी तरीके से कंप्लीट किए हैं। आज जो आपका क्लास होगा वो MCQ टाइप के क्वेश्चन का होगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है दोस्त, जैसा कि आपको entrance exam में पूछा जाता है। तो एक एक क्वेश्चन को आप ध्यानपूर्वक यहाँ पे समझने की कोशिश करिएगा। जो भी स्टूडेंट का थ्योरी क्लास छूटा हुआ है तो नीचे दोस्त मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है प्लेलिस्ट का, वहाँ से जाके दोस्त आप एक एक वीडियो को अच्छी तरीके से देख सकते हैं। चलते हैं दोस्त क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे दोस्त पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आने वाली दोस्त हर एक वीडियो का इंफॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Blood and blood circulatory system दोस्त यहाँ पे चल रहा था लेसन आपका, और MCQ टाइप के क्वेश्चन का ये आपका पहला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ध्यानपूर्वक दोस्त आप समझने की यहाँ पे कोशिश करिएगा। यहाँ पे ऐसा कि हमने आपको थ्योरी जो बताई है इसमें से दोस्त आपको टोटल आज के इस वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन ऐड हैं, और आप सभी लोग इसका जवाब जरूर दीजिएगा कि आपने कितने क्वेश्चन यहाँ पे सही कर पा रहे हैं, क्योंकि हम इसमें दोस्त वही क्वेश्चन ऐड किए हैं जो हमने थ्योरी यानी पिछले क्लासेस में हमने थ्योरी में जो जो टॉपिक कंप्लीट किए हैं उसी के आधार पर हमने ये आपका MCQ टाइप का क्वेश्चन बना हुआ है, और आप लोग दोस्त इसका जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्त, हीमोग्लोबिन में लौह किस अवस्था में पाया जाता है? तो जो हमारा हीमोग्लोबिन में लौह है वो हमारा फेरस के अवस्था में पाया जाता है। किसका दोस्त? फेरस की अवस्था में पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए होगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, हम यहाँ पे सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। रुधिर की उत्पत्ति भ्रूण के किस स्तर से होती है? तो इसका दोस्त करेक्ट आंसर है मिजोडम। करेक्ट आंसर क्या है? मिजोडम, बी ऑप्शन का यहाँ पे दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। रुधिर की उत्पत्ति भ्रूण के किस स्तर से होती है, उस स्तर का नाम क्या है दोस्त? मिजोडम। ठीक है, करेक्ट आंसर ऑप्शन का बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, इसी तरह हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे। इस क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन बोल रहा है दोस्त, मानव के हृदय में रुधिर के बहाव की दिशा। तो मैंने आपको ये सर्कुलेटिंग जो आपका रक्त का बहाव की दिशा है वो कहाँ से कहाँ तक होके जाती है, इसको भी हमने आपको बताया है थ्योरी के क्लास में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, इसमें से ऑप्शन का डी, कोई भी नहीं होगा। ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन क्या दे रखा है दोस्त, बाया अलिंद, बाया निलय, फेफड़े, दाया अलिंद, दाया निलय। ये आपका बिल्कुल ही यहाँ पे गलत है। दाया अलिंद से बाया निलय की ओर, ये भी आपका गलत है। बाया अलिंद से बाया निलय की ओर, ये भी आपका बिल्कुल ही यहाँ पे गलत है, इसमें से कोई भी नहीं आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले दोस्त हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन है, निम्न में किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है? तो किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है? वो हमारा ऊंट है। क्या है दोस्त? ऊंट है जिसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा इसका। पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों के सबसे छोटे लाल रुधिराणु में पाए जाते हैं। तो सबसे छोटे लाल रुधिराणु में क्या जाते हैं? हमारे कस्तूरी मृग में पाए जाते हैं सबसे छोटे लाल रुधिराणु। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की दोस्त हम यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा छह नंबर क्वेश्चन, स्तनधारियों में सबसे बड़े रुधिराणु पाए जाते हैं। तो सबसे बड़े आपके रुधिराणु रुधिर अणु किसमें पाए जाते हैं? वो आपके ऊंट में पाए जाते हैं। क्या है दोस्त? ऊंट में आपके सबसे बड़े रुधिर अणु पाए जाते हैं। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे सातवें नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। स्तनधारियों के एरिथ्रोसाइट में अनुपस्थित होते हैं। तो स्तनधारी के एरिथ्रोसाइट में क्या आपका अनुपस्थित होता है? तो इसमें आपका केंद्रक भी अनुपस्थित होता है, गाल्जिकाय भी अनुपस्थित होता है और सेंट्रियोल भी आपका अनुपस्थित होता है एरिथ्रोसाइट में। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। जो आपके स्तनधारी के एरिथ्रोसाइट में क्या-क्या उपस्थित होते हैं, वो आपके केंद्रक अनुपस्थित होते हैं, गाल्जिकाय भी आपका अनुपस्थित होता है और सेंट्रियोल भी आपका अनुपस्थित होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन ग्रेन्युलोसाइट नहीं है? तो इसमें से दोस्त आपको बताना है कि कौन सा हमारा ग्रेन्युलोसाइट नहीं है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी होगा, लिम्फोसाइट दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जो कि हमारा ग्रेन्युलोसाइट नहीं है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे नौ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है दोस्त, प्रसारण अर्थात डायस्टोल के समय, डायस्टोल के समय क्या होता है? तो डायस्टोल के समय आपका रुधिर जो है, रक्त है, वो कहाँ पे आता है? हृदय में आता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
दस नंबर क्वेश्चन है दोस्त, नीले रंग का रुधिर किसमें पाया जाता है? तो नीले रंग का रुधिर जो भी हमारे मोलस्का संघ और आर्थ्रोपोडा संघ के जंतु होंगे उसमें कैसा रक्त पाया जाएगा? उसमें हमारा नीले रंग का रक्त पाया जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपका क्वेश्चन एंट्रेंस एग्जाम में भी आया हुआ है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए हो जाएगा, मोलस्का एवं आर्थ्रोपोडा संघ में इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हीमोसाइनिन श्वसन वर्णक में पाया जाता है। तो हीमोसाइनिन श्वसन वर्णक में हमारा क्या पाया जाता है? कॉपर पाया जाता है। क्या पाया जाता है दोस्त? कॉपर पाया जाता है हीमोसाइनिन श्वसन वर्णक में। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे। अगला दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रुधिर में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में असाधारण वृद्धि हमारी क्या कहलाती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। ये भी क्वेश्चन entrance exam में पूछा हुआ है। इसमें आपका पूछ रहा है कि रक्त में अगर आरबीसी की संख्या में असाधारण वृद्धि हो जाए, यानी कि अचानक से वृद्धि हो जाए, तो ये हमारा क्या कहलाता है? ये हमारा पॉलीसाइथीमिया कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्त? पॉलीसाइथीमिया कहलाता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका भी यहाँ पे ऑप्शन का ए हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। त्रिवलनी कपाट किसके बीच होता है? तो जो हमारा त्रिवलनी कपाट होता है वो हमारा दाएं अलिंद और निलय के बीच में होता है। किसमें? दाएं अलिंद और निलय के बीच में होता है त्रिवलनी कपाट। करेक्ट आंसर दोस्त इसका भी यहाँ पे ऑप्शन का ए होगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्त हमारा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, सबसे बड़ी लसिका ग्रंथि है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे बड़ी हमारी जो लसिका ग्रंथि का नाम है क्या है? प्लीहा। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए हो जाएगा। थ्योरी के क्लास में भी दोस्त इस क्वेश्चन को हमने कराया है वहां पे भी कि आपकी जो सबसे बड़ी लसिका ग्रंथि है उसका क्या नाम है? प्लीहा, यानी कि ए आपका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, रुधिर का थक्का जमने की क्रिया में सहायक होता है। तो इसमें दोस्त आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं और क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि रुधिर का जो थक्का जमने की क्रिया है उसमें क्या आपका सहायक होता है। तो उसमें आपका प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन जो होता है वो आपका रुधिर का थक्का जमने की क्रिया में क्या होता है, सहायक होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
भ्रूणीय अवस्था में लाल रुधिर कणिकाएं बनती हैं। तो भ्रूणीय अवस्था में जो हमारे आरबीसी है वो कहाँ पे बनती हैं? उस टाइम वो आपका यकृत में भी बनती है, प्लीहा में भी बनती है और मिसेनकाइमा में भी बनती है। यानी कि करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन का डी हो जाएगा। इनमें से सभी जगह पे आपका भ्रूणी, भ्रूवी, ठीक है, भ्रूणी अवस्था में आपका आरबीसी का निर्माण होता है। किसी कहाँ कहाँ पे? यकृत में, प्लीहा में और मिसेनकाइमा में। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, 17 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मानव में हृदय स्पंदन होता है, तो जो मानव में हृदय का स्पंदन है वो कैसा होता है? वो आपका पेशीजनक होता है, अर्थात बोले तो मायोजीनी होता है। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी होगा। मानव का में हृदय स्पंदन जो होता है वो कैसा होता है? पेशीजनक होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी है यहाँ पे। अगले दोस्त यहाँ पे एक क्वेश्चन की बात करते हैं, 18 नंबर क्वेश्चन है, ए बी ओ रुधिर वर्ग की खोज की थी। तो ए बी ओ रुधिर वर्ग की जो खोज है वो किसने की थी? वो हमारे लैंड स्टीनर साहब ने किया था। किसने किया था दोस्त? लैंड स्टीनर साहब ने ए बी ओ रुधिर वर्ग की खोज की थी। अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, 19 नंबर क्वेश्चन है, लसिका गांठों का प्रमुख कार्य क्या है? तो लसिका गांठों का हमारा प्रमुख कार्य क्या है? रोगाणुओं को एकत्रित करके उसे नष्ट करना, ये हमारे लसिका गांठ का मुख्य कार्य है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी है यहाँ पे। अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, 20 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, इनमें से कौन सा लिम्फाइड अंग नहीं होता है? तो इसमें क्वेश्चन आपको बोल रहा था कि लिम्फाइड अंग किसमें नहीं होता है, तो वो आपका यकृत में आपका लिम्फाइड अंग नहीं पाया जाता। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी है यहाँ पे। अगला दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे 21 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 21 number question very important question, सबको पता है ऑलमोस्ट। यहाँ पे सर्वग्राही रुधिर वर्ग कौन सा है इसमें से? तो जो आपका ए बी है ये क्या है? ये आपका सर्वग्राही रुधिर वर्ग है। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का सी है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, यहाँ पे 22 नंबर क्वेश्चन है, आर एच फैक्टर की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो आर एच फैक्टर की खोज आपका सर्वप्रथम लैंडस्टेनर और वीनर साहब ने किया था। किसने? लैंडस्टीनर एवं वीनर साहब ने आर एच फैक्टर की खोज सबसे पहले की थी। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 23 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं दोस्त यहाँ पे, विश्व में लगभग कितने प्रतिशत आर एच प्लस लोग होते हैं? तो ये भी क्वेश्चन दोस्त हमने थ्योरी में कराया है, लगभग 85% कितने होते हैं? आर एच प्लस लोग होते हैं, ठीक है, आर एच प्लस लोग होते हैं कितने? 85%। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी होगा इसका, 23 का डी आपका बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन होगा। 24 नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे 24 नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय के किस भाग में अशुद्ध रुधिर होता है? तो अशुद्ध रुधिर हमारा कहाँ पे होता है? वो हमारा दाएं भाग में होता है। किस भाग में होता है? हृदय के दाएं भाग में हमारा क्या होता है? अशुद्ध रुधिर होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे last question, very important question है, हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है? तो हीमोग्लोबिन का सबसे बड़ा और सबसे मुख्य जो कार्य है वो क्या है हमारा? ऑक्सीजन का परिवहन करना, ठीक है। ये आपका हीमोग्लोबिन का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी दोस्त आप लोग नोट कर लीजिएगा। ये रहा दोस्त टोटल आपका 25 क्वेश्चन। आशा करते हैं सारे क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि कितना क्वेश्चन इसमें से आपने सही कर पाए हैं। जो भी स्टूडेंट यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं, लगातार आप क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं, तो थ्योरी क्लास को आप नोट भी करते रहिए ताकि इसका बाद में आप अच्छी तरीके से रिवाइज कर सकें एग्जाम के टाइम पे। तो आशा करते हैं आज की वीडियो में जितने हमने क्वेश्चन बताए सभी क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करना दोस्तों ना भूलिएगा ताकि इसकी क्लासेस की इंफॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सके दोस्त, क्लासेस को और भी बेहतर बनाया जा सके। पीडीएफ दोस्त हम यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे अपने प्रोवाइड कर देंगे। जो भी नहीं जुड़े हैं स्टूडेंट वो यहाँ पे जुड़ के अपना यहाँ पे पीडीएफ यहाँ से अपना ले सकते हैं। Thank you.